बूर्णिंग स्टूडेंट में आज हम जो हमने मेजर्मेंट लेंथ वाला किया था उसका चेक और प्रोग्रेस हम करेंगे उसको एक बर फिर से उसके एजरी रिविजन करेंगे इसमें एड फॉलाइंग देखिए जो एड हम करते हैं बिल्कुल ओर्डिनरी एड की तरह होती यह कितना है 8 और 5 13 का 3 यह 13 आया हमने इधर वाला यहां लिख लिया ठीक है यह इधर वाला हमारा 1 कैरी आ गया 1 और 7 8 8 और 3 11 अब जो 11 आया है तो कई बच्चों ने क्या किया था पिछले वर्क्षीट में वो 11 पूरा का पूरा यहां लिख दिया था वो बिल्कुल गलत है आप पूरा का पूरा यहां पर नहीं लिखोगे आप सिर्फ जो 11 का या जो भी आपका नंबर आ रहा है उसका इधर वाला राइट वाला पार्ट इदर लिखोगे और जो लेफ्ट वाला है वो फिर से मीटर वाले पर कैरी चला जाएगा जो इधर वाला है चाहे हो का 6 1 केरी 1 3 4 4 4 8 अब को ऐसे यह करना है यह मीटर है और यह हमारा सेंटिमीटर है कि ऐसे आपको यह वालाकोशन खुद से करना है जैसे मैंने समझाय और सब्ट्रेक्शन आप करेंगे सब्ट्रेक्शन में इसमें इसमें भी ऐसे करना है जैसे यह 3 है 3 में से 5 नहीं जा सकता तो 3 अपने साइड वाले से 1 ले ले लेगा तो 13 बन जाएगा अब इसने 12 बन गया था अपने साइड वाले से लेके लेकिन इसने इसको एक दे दिया था तो यहां पर 11 रह जाएगा एट ने इसको दिया था अपना यहां पर 7 रह जाएगा अब आप इसको सॉल करेंगे ऐसे यह करना है और इसको सॉल करेंगे कीप इन माइड यह मैं आपको फिर से रिवाइज करवा रही हूँ आप ध्यान से देखिए हमें क्या करना है to convert meter into centimeter मीटर को सेंटीमेटर में बदलने के लिए क्या करते हैं वी multiply meter by hundred हम उसлемीतर को hundred से multiply ययानु गूणा कर देते हैं फ क्यों दिमाग में रखिए गए बात next to convert centimeter into meter और centimeter को meter में convert करने के लिए हम क्या करते हैं उसको hundred से divide यानि भाग कर देते हैं यह formula है इनके number three to convert kilometer into meter kilometer को meter में convert करने के लिए हम क्या करते हैं उसको thousand, 1000 से multiply यानि गुणा कर देंगे and next to convert meter into kilometer और meter को kilometer में convert करने के लिए हम क्या करते हैं उसको 1000 यानि 1000 से डिवाइड यानि की भाग कर देंगे तो यह चारो पॉइंट आपको यह चारो फॉर्मिले अच्छे से माइन में रखने हैं तो आप measurement of length कर पाएंगे ढंग से पिछली बार बच्चों ने इसमें mistake की थी तो आप क्या रिया आप सही से करेंगे इसलिए do yourself आपको खुद से करना है सारा convert the following into centimeter इसको centimeter में convert करना है इसको माइन में रखिए इसको याद कीजिए जंक से और फिर आप यह salt कीजिए जैसे 6 meter है इसको centimeter में convert करना है तो क्या करेंगे 100 से multiply कर देंगे next time convert the following into meter अब आपको इसको meter में convert करना है centimeter है और meter में convert करना है तो क्या करेंगे 100 से divide कर देंगे तो 5 को divide कर देंगे 100 से अब यह वाला देखिए यह आप कुछ से करेंगे 4 kilometer और 561 meter है तो क्या करेंगे आप 4 kilometer को हम करेंगे पहले meter में convert तो क्या करेंगे 4 को किसी multiply कर देंगे 1000 से और plus में हमारा 561 meter तो है अब इसको इससे किया तो कितना आ गया इस वाली की तरह यह होगा और बाकी यह simple बे में होंगे इस formula को ज्यान में रखके next step put smaller bigger और equal इन में से यह sign आपको box में fill करने हैं देखके सबसे पहला है 5 km 15 meter 5,215 meter इसमें से यह वाला greater है तो यह sign आ गया next 5 meter 6 cm और 360 cm इसमें भी 360 cm इससे greater है next 605 cm और 6 meter 15 cm इसमें से भी 6 meter 15 cm इससे greater है अगर आप इनको solve करके देखेंगे तो next 280 cm और 2 meter 74 cm इसमें से 200 cm greater है next 2 km 45 meter और 255 meter इसमें से 2 km और 45 meter है इससे greater है next 12 meter 29 cm और 925 cm इसमें से 12 meter और 29 cm greater है और next 800 meter और 8,000 meter इसमें से कौन सा greater है 8,000 meter 537 km और 537 km और 537 km दोनों equal है और अदे से 1 तूलस्ट − कदी और 6 मोर artwork करें और 3 और 10 थ्रम पार करें Draw और